साथियों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है KPH Academy में और मैं हूं PUSHPENDRA YADAV. जैसा कि हम लोग देख रहे थे कि हम लोग अभी तक जो संविधान की कड़ी पढ़ रहे हैं उस कड़ी में अभी तक हम लोग नीति निदेशक तत्वों के बाद राष्ट्रपति का एक अध्ययन कर चुके हैं। राष्ट्रपति का जो हमने पिछला लेक्चर लिया था उसको मैंने यहाँ आई बटन पे भी डाल दिया है, आप आई बटन पर क्लिक करके उस पहले सेशन को देख सकते हैं। हमने वहाँ पर महाभियोग तक की प्रक्रिया राष्ट्रपति के संदर्भ में आपको बता दी है। अब जो आज जो महत्वपूर्ण टॉपिक है वो ये है कि राष्ट्रपति के पास शक्तियाँ कौन-कौन सी होती, वो कौन-कौन सी शक्तियाँ हैं जो कि हमारे राष्ट्रपति के पास हैं, आइए जान लेते हैं। मूल रूप से अगर देखेंगे तो कुल सात किस्म की हैं, बल्कि उनको आठ भागों में भी बांटा जा सकता है। जैसे सबसे महत्वपूर्ण है कार्यकारी शक्तियाँ, उसके अलावा है विधायी शक्तियाँ, उसके अलावा है न्यायिक शक्तियाँ, उसके अलावा हम कह सकते हैं वित्तीय शक्तियाँ हैं, सैन्य शक्तियाँ हैं, इसके अलावा हम लोग कूटनीतिक शक्तियों की बात कर सकते हैं और साथ ही साथ आपातकालीन शक्तियों की बात कर सकते हैं। लेकिन जब ये सारी की सारी शक्तियाँ हम लोग पढ़ लेते हैं ना, उसके बाद आती है इन सब सबकी शक्तियों का जो ब्रह्मास्त्र है ना, वो है वीटो पावर। ये राष्ट्रपति के पास ऐसा ब्रह्मास्त्र है जिसके ज़रिए वो एकदम स्पेशल राइट्स रखने लगता है। तो वीटो पावर्स को हम लोग सबसे आखिरी में पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले एक एक करके कार्यकारी, विधायी, न्यायिक, ये जितनी भी शक्तियां हैं इन सब के बारे में एक छोटा छोटा सा इंट्रोडक्शन हम और आप लोग एक साथ ले लेते हैं। ठीक, शुरुआत करते हैं कार्यकारी शक्तियों से। कार्यकारी शक्तियों का मतलब होता है कार्यपालिका से जुड़ी हुई। अब कार्यपालिका में कौन है? कार्यपालिका में है आपका प्रधानमंत्री, आपकी मंत्रिपरिषद, है ना। तो सबसे पहला और ज़रूरी जो जो यहाँ पर बात आ जाती है वो ये कि अनुच्छेद तिरपन का पहला हिस्सा यही कहता है कि संघ की समस्त कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। ये बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है। तो संघ की संपूर्ण कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। इस बात को आप गौर से दिमाग में बिठा के रखिए। संघ की समस्त कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, यह अनुच्छेद तिरपन के भाग एक में लिखा हुआ है। ठीक, अब बात आती है कि राष्ट्रपति अगर कार्यपालिका शक्ति का, संघ की कार्यपालिका शक्ति का कह सकते हैं कि अगर सारी शक्ति उसी में है तो ये क्यों है।
ऐसा इसलिए है दोस्तों क्योंकि जब भी कार्यपालिका कोई काम करेगी तो उसके लिए राष्ट्रपति की या तो पूर्वानुमति ज़रूरी है या फिर उस कार्य के बाद में राष्ट्रपति की अनुमति ज़रूरी है। क्योंकि जितने भी कार्य भारत सरकार करती है, जितने भी चीज़ें लागू करती है, वो सब राष्ट्रपति के नाम से ही होते हैं। खास करके मैं कानूनों की बात कर रहा हूँ, ये सिंपल ऑर्डर्स की बात नहीं कर रहा हूँ। जितना भी कानूनी दाव पेच हैं ये सारे के सारे राष्ट्रपति की अनुमति के बाद ही जारी हो सकते हैं, उससे पहले जारी नहीं हो सकते हैं। और इसीलिए संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? राष्ट्रपति में निहित है। इवन जो मंत्री परिषद है, मंत्री परिषद जो है यानी कि प्रधानमंत्री ने जितने भी अपने नीचे मंत्री रखे हुए हैं, सत्तर बहत्तर जो भी संख्या है वर्तमान में, ये सारी की सारा जो जो जमावड़ा है मंत्रियों का, यही मंत्री परिषद कहलाता है। अब ये जो मंत्री परिषद है ना, ये मंत्री परिषद भी राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए बनाई गई है। मंत्री परिषद का वैसे कोई काम नहीं, साफ तौर पर लिखा गया है संविधान के आर्टिकल चौहत्तर के भाग एक में, यानी कि आर्टिकल 74 क्लॉज 1 में साफ तौर पर लिखा गया है कि राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी। ये भी कार्यपालिका से जुड़ा हुआ हिस्सा है। साथ ही साथ शासन संबंधी समस्त कार्य किसके नाम से किए जाएंगे? राष्ट्रपति के नाम से किए जाएंगे। अब बात यह आती है कि भाई संघ की कार्यपालिका शक्ति जो है वो राष्ट्रपति में निहित है। वो इसलिए भी कह सकते हो क्योंकि चाहे प्रधानमंत्री हो कार्यपालिका में, चाहे कार्यपालिका के मंत्री हो यानी कि मंत्री परिषद हो, इन सभी लोगों को शपथ दिलाने का जो काम है वो हमारा राष्ट्रपति करता है। यानी कि आप मोटे तौर पर कह सकते हैं कि जो हमारा प्रधानमंत्री है और जो हमारे मंत्री परिषद के लोग हैं, इनको सामूहिक तौर पर या फिर अलग-अलग करके राष्ट्रपति शपथ दिलाएगा, वो स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारी के माध्यम से शपथ दिलाएगा, और ये सभी लोग राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही पद धारण करेंगे। ये बात यहाँ पर कहीं ना कहीं छुपी हुई है। ठीक, अब इसके बाद की बात करते हैं दोस्तों, राष्ट्रपति जो है वो एक अंतर्राज्यीय परिषद का गठन कर सकता है। अंतर्राज्यीय परिषद क्या होती है? अलग-अलग स्टेट के बीच में एक समन्वय बनाने की एक परिषद है, एक काउंसिल है, जो कि अलग-अलग स्टेट के बीच में क्या करेगी, एक समन्वय बनाने का प्रयास करती है। तो एक अंतर्राज्यीय परिषद का गठन भी कर सकता है। साथ ही साथ जो हमारा राष्ट्रपति होता है वो प्रत्येक पाँच वर्ष के अंतराल पर, प्रत्येक पाँच वर्ष के अंतराल पर वित्त आयोग की स्थापना भी करेगा। वित्त आयोग अभी तक आप देख रहे थे, पंद्रहवां वित्त आयोग हमारे देश में लागू हाल ही में हो गया है एक अप्रैल से। उससे पहले पंद्रहवें वित्त आयोग ने कुछ सिफारिशें भी दी हैं जो कि बड़ी महत्वपूर्ण हैं, आपको पढ़नी भी चाहिए मेरे हिसाब से। ठीक, एक और ज़रूरी चीज़ है कि किसी भी क्षेत्र को राष्ट्रपति चाहे तो अनुसूचित या अनुसूचित जनजाति क्षेत्र घोषित कर सकता है, यानी कि उसके पास स्पेशल राइट हैं। अगर उसको लगता है कि किसी अनुसूचित जाति क्षेत्र में कोई सही चीज़ नहीं चल रही तो स्वयं वो उसको उसकी डिटेलिंग भी ले सकता है और साथ ही साथ वो किसी भी पर्टिकुलर देश के हिस्से को अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति क्षेत्र भी घोषित कर सकता है। तो ये राष्ट्रपति के पास कुछ महत्वपूर्ण कार्यपालिका की शक्तियाँ होती हैं। दोस्तों, अब हम लोग आते हैं राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों पर। विधायी शक्ति में पहले आप ये समझो कि विधायिका क्या है। अच्छा, इससे पहले जब मैंने कार्य कार्यपालिका की शक्तियां बात करी तो आपको कार्यपालिका का भी शायद ज्ञान ना हो, मैं आपको थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। होता क्या है दोस्तों, जब भी हमारी संसद के अंदर कानून बनाने की प्रक्रिया होती है तो कानून बनाने की प्रक्रिया जो होती है वो विधायिका के अंदर संपन्न होती है। विधायिका के अंदर लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति आ जाते हैं। ठीक, अब विधायिका कोई कानून बना करके जब पारित कर देती है तो लागू कराने की जिम्मेदारी होती है कार्यपालिका की, यानी कि हमारे प्रधानमंत्री की, हमारे मंत्रियों की। ठीक, तो लागू कराने की जिम्मेदारी किसकी है? लागू कराने की जिम्मेदारी है हमारे कार्यपालिका की। और उसके बाद अगर कहीं पर ऐसा लगता है कि कानून सही नहीं विधायिका से बना और कार्यपालिका ने गलत ढंग से लागू कर दिया है, तो उसके लिए तीसरा ढांचा यानी कि न्यायपालिका का है, जो कि वहाँ पर लोगों को न्याय दे रहा होगा। ठीक, तो इस तरीके से तीनों जो हिस्से हैं, कार्यपालिका, न्यायपालिका और जो विधायिका का हिस्सा है, वो अपना अलग-अलग काम कर रहा होता है। अब विधायिका के अंदर आपके पास दो सदन है, एक लोकसभा का सदन है तो वहीं दूसरा राज्यसभा का सदन है। लोकसभा और राज्यसभा के अंदर एक रूल है कि हर छः महीने के अंदर एक बैठक ज़रूर होनी चाहिए, यानी कि किन्हीं दो बैठकों के बीच में छः माह से ज़्यादा का समय नहीं लगना चाहिए, ये रूल में लिखा हुआ है। ठीक, ऐसे में जो बैठक को आहूत करना और बैठक को समाप्त करना, यानी कि बैठक को की शुरुआत करना और बैठक को समाप्त करने का जो निर्णय है वो कौन लेगा, तो ये राष्ट्रपति करता है। मैं आपको बता दूं, यहाँ पर थोड़ी सी पेचीदगी होती है, वो ये कि मंत्री परिषद सुझाव देती है राष्ट्रपति को कि इस तारीख से संसद का सत्र आहूत किया जाए, यानी कि प्रारंभ किया जाए। तो राष्ट्रपति वो फाइनल अथॉरिटी है जो कि एक लेटर जारी करके ये परमिशन ग्रांट करेगी कि नहीं, इस तारीख से हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं, और वो सत्र को आहूत करने की तारीख भी अपने ही ऑफिस से घोषित करेगा राष्ट्रपति। साथ ही साथ उस सत्र का सत्रावसान कब होना है, इस बात को भी कौन जस्टिफाई करेगा, राष्ट्रपति ही जस्टिफाई करेगा। ठीक, यानी कि संसद की बैठक को आहूत करना या उसका सत्रावसान करना, ये दोनों ही किसके हाथ में है, राष्ट्रपति के हाथ में। एक और चीज़ होती है, वो होती है संसद का यानी कि लोकसभा का विघटन। लोकसभा का विघटन सामान्यतः तब होता है जब या तो कार्यकाल पूरा हो जाता है या फिर बहुमत की स्थिति नहीं रह जाती किसी सरकार की। तो विघटन करने का जो ऑर्डर है वो भी राष्ट्रपति ही जारी कर सकता है और कोई जारी नहीं कर सकता है, इस बात को भी आप लोग जान लो। अच्छा, इन तीन प्रोसेस, तीन प्रोसेस कौन सी? आहूत करना, सत्रावसान करना और विघटन करना। ये तीन काम तो राष्ट्रपति के हैं, लेकिन एक चौथा काम और होता है, वो होता है सत्र का स्थगन। ये स्थगन करने का काम कौन करता है? ये करता है लोकसभा का स्पीकर। ध्यान रखेंगे, स्थगन करने का काम करता है हमारी लोकसभा का स्पीकर। आपने सुना होगा कई बार चर्चा होती है तो लोकसभा का स्पीकर बोल देता है कि सत्र को दो बजे तक के लिए स्थगित किया जाता है या कई घंटों के लिए स्थगित किया जाता है या दो दिन के लिए, या एक एक आध बार ऐसा भी आप पाएंगे कि सत्र को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया जाता है। सत्र को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया जाता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अब सत्र नहीं चलेगा। लेकिन मैंने क्या कहा, सत्र अगर नहीं चलेगा मतलब सत्रावसान हो गया, और सत्रावसान को जारी करने की शक्ति तो राष्ट्रपति के पास ही है, फिर ये लोकसभा का स्पीकर कैसे कह सकता है? दरअसल यहाँ की प्रोसेस जरा समझिए। अगर लोकसभा के स्पीकर ने कह दिया कि हम सत्र को अनिश्चित काल के लिए स्थगित करते हैं, तो ये जानकारी फिर लोकसभा का स्पीकर राष्ट्रपति को भेजता है और राष्ट्रपति के कार्यालय से एक दिन के अंदर, 24 घंटे के अंदर एक लेटर रिलीज होता है जो कि सत्रावसान का होता है। यानी कि सत्रावसान करने की जो अंतिम शक्ति है वो कहीं ना कहीं राष्ट्रपति के पास ही रहने वाली है, वो किसी और को नहीं मिलने जा रही है। तो इसके चक्कर में आपको बिल्कुल भी नहीं पड़ना है, ठीक है। तो आपको ये हिस्से से लगभग समझ में आ गए। अब एक दूसरे हिस्से की बात करते हैं। होता क्या है कि हर साल जैसे ही बजट सत्र आता है, जो कि सामान्यतः एक फरवरी के इर्द गिर्द होता है, जब भी बजट सत्र आता है तो बजट सत्र में जो पहली पहली जो बैठक होती है वो संयुक्त रूप से होती है, और उस बैठक में आप पाएंगे कि वहाँ पर राष्ट्रपति अभिभाषण दे रहा होता है। राष्ट्रपति क्या कर रहा होता है? अभिभाषण दे रहा होता है। और अभिभाषण में वो जिन चीज़ों को बोलता है या जिन शब्दों को कहता है वो कहीं ना कहीं मंत्री परिषद द्वारा लिखित में दिए गए होते हैं, वो स्वयं राष्ट्रपति के खुद के वर्ड नहीं होते हैं, ठीक है। तो होता क्या है कि हमेशा बजट सत्र की शुरुआत में आप पाएंगे कि राष्ट्रपति संसद के संयुक्त अधिवेशन में अभिभाषण देता है, पहली ज़रूरी बात। दूसरी बात ये कि जब भी नई सरकार बनेगी और नई सरकार के गठन के बाद जो भी पहला सत्र चालू होगा, मान लो कि मई में सरकार बनी और जून में सत्र है, तो जून में भी राष्ट्रपति जो है नई सरकार के पहले नई सरकार के पहले सत्र में अपना अभिभाषण जरूर देगा। तो अभिभाषण जो राष्ट्रपति है वो दो तरीके से देखता है, एक तो नई सरकार के गठन के ठीक बाद जो पहला सत्र होगा उसमें, और प्रत्येक वर्ष जो है बजट सत्र में। तो ये दो अभिभाषण जो है वो राष्ट्रपति देता है और वो भी कहीं ना कहीं उसकी एक विधायी शक्ति का ही परिणाम है। इसके बाद बात करते हैं, होता क्या है दोस्तों, अनुच्छेद 123 जो है वो राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति देता है। ये अध्यादेश बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों है इतना इंपॉर्टेंट, ज़रा समझो। अध्यादेश जो होता है वो अध्य आदेश होता है, मतलब आधा आदेश होता है, पूरा आदेश नहीं होता। और आदेश एक किस्म का कानून ही है, लेकिन राष्ट्रपति ने जारी किया है आधा कानून। इसका मतलब ये है कि जो अध्यादेश है वो टेम्पररी कानून है, वो परमानेंट कानून नहीं है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, सुप्रीम कोर्ट ने जब कहा कि तीन तलाक पर सरकार कानून लेकर के आए, अब उस समय क्या था कि तुरंत ऑन the spot जो है सत्र को आहूत नहीं किया जा सकता था, क्योंकि फिलहाल में सत्र खत्म हुआ था। ऐसे में सरकार ने क्या किया, राष्ट्रपति के माध्यम से मंत्रिपरिषद ने राष्ट्रपति को सलाह दी कि आप तीन तलाक पर एक, एक अध्यादेश जारी कर दीजिए और जैसे ही अगला सत्र होगा हम उसमें उसको एक परमानेंट कानून बना देंगे। यही किया गया। शुरुआती दौर में इसको अध्यादेश के रूप में राष्ट्रपति द्वारा घोषित कर दिया गया और इसको लागू भी कर दिया गया, अध्यादेश के रूप में इसको लागू कर दिया गया। जब ये अध्यादेश के रूप में लागू हो गया हमारे देश के अंदर, तो करीब तीन से चार महीने के बाद हमारा सत्र चालू हुआ और उस सत्र में आप पाएंगे कि वहाँ पर एक नए सिरे से पूरा कानून निर्माण की प्रक्रिया चली और दोनों सदनों से पारित करा के राष्ट्रपति के साइन करा करके अब तीन तलाक का एक परमानेंट कानून जो है वो वहाँ पर बना लिया गया। तो ये जो हिस्सा है एक एक शुरुआती कानून से लेकर के परमानेंट कानून बनाना, ये अध्यादेश को लेकर करना ही पड़ता है, क्योंकि अध्यादेश जो होता है वो एक बार अगर राष्ट्रपति ने जारी किया तो सिर्फ छः महीने तक ही लागू रह सकता है। अच्छा, एक चीज़ और है यहाँ पर, वो ये कि हमारा जो जो भी हम लोग विधेयक पारित करते हैं उनमें सामान्यतः क्या होता है कि लोकसभा राज्यसभा से पारित करने के बाद ये जो विधेयक है वो राष्ट्रपति के पास जाता है और किसी भी विधेयक को अधिनियम बनने के लिए ये ज़रूरी है कि राष्ट्रपति की अनुमति ज़रूर मिले।
लेकिन कुछ ऐसे विधेयक होते हैं जिनमें राष्ट्रपति की अनुमति बाद में नहीं, शुरू में ही चाहिए होती है, यानी कि राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति लेनी पड़ती है, जिसे धन विधेयक में इसमें पूर्व अनुमति ले लेनी पड़ती है और इस इस वजह से इसमें बाद में अनुमति नहीं लेनी पड़ती है। तो यहाँ इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है कि धन विधेयक के केस में बाद में अनुमति नहीं लेते हैं, वो पूर्व अनुमति लेते हैं। ठीक, अब हम लोगों ने विधायी शक्तियों तक बात कर ली है। विधायी शक्तियों के बाद हम लोग आते हैं राष्ट्रपति की वित्तीय शक्तियों के ऊपर। वित्तीय शक्तियों में सबसे ज़रूरी चीज़ होती है आकस्मिक निधि का प्रयोग। जो हमारा भारत का राष्ट्रपति है वो हमारी जो जो भी आकस्मिक निधि हमारे सरकार के पास होती है वो उसका किसी भी आपातकालीन सिचुएशन में उसका इस्तेमाल कर सकता है, उसका प्रयोग कर सकता है। और ये पावर्स जो है वो अपने मिनिस्ट्री या अपने अधिकारियों के माध्यम से वो कर सकता है। ठीक, और आपको मैं बता दूं कि जब भी आपने देखा होगा कि जो आपातकालीन फंड होता है उसको आप कई बार पाएंगे कि प्रधानमंत्री का वित्त सचिव खर्च कर रहा होता है। दरअसल वित्त सचिव राष्ट्रपति से अनुमति लेकर ही उसको खर्च करता हो कर रहा होता है, अलग से कोई पावर नहीं आती है कभी। ठीक है, दूसरी बात, जब भी आप वार्षिक वित्तीय विवरण यानी कि बजट की बात करते हो तो बजट को संसद के पटल पर प्रस्तुत करने का जो काम है वो भी राष्ट्रपति का ही होता है और ये भी राष्ट्रपति की एक वित्तीय शक्ति होती है। ठीक, और साथ ही साथ अगर संसद में कोई काम चल रहा है तो उसमें कई बार अनुदान प्रस्तुत किए जाते हैं, तो ये अनुदान की जो मांग होती है वो भी राष्ट्रपति के सिफारिश के बिना कभी भी पूरी नहीं हो सकती है। ऐसा इसलिए है कि अनुदान आता क्यों है, अनुदान शब्द की ज़रूरत क्यों पड़ती है, मैं आपको बता दूं। अनुदान दरअसल आपको एक एक्स्ट्रा मनी की रिक्वायरमेंट होती है। मैं एग्जांपल जैसे आपको देता हूं, जैसे बारह महीने के लिए एक बजट आता है, ठीक है, लेकिन बजट आता है फरवरी में और नया सेशन स्टार्ट होता है आपका अप्रैल में। ठीक, तो यहाँ पर अभी जिस फरवरी में जब बजट आ रहा है तो सरकार के पास उस फरवरी और मार्च महीने का पैसा अभी नहीं आया, उसको नहीं पता है कि कितना कलेक्शन होने वाला है। तो वहाँ पर वो जो आंकड़े सरकार रखती है वो कहीं ना कहीं इस तरीके के आंकड़े होते हैं जो कि वो लगभग एक अप्रोक्सीमेट के हिसाब से लागू कर रहे होते हैं कि लगभग में इतना पैसा आ सकता है। ठीक है ना, वो कोई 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 कंठस्थ चीज़ नहीं होती कि इतना ही आ जाएगा। ठीक, तो होता क्या है कि उस दौर में सरकार कैसे चीज़ों को खर्च करेगी, क्या मैनेज करेगी, वहाँ पर कुछ अलग से पैसे की रिक्वायरमेंट सरकार को होती है। तो ऐसे में कुछ अनुदान की मांगें भी की जाती हैं। ठीक, वो जो पैसा है, वो जो फंड आएगा, जो अनुदान का पैसा आएगा, वो राष्ट्रपति की सहमति पर ही आता है। यानी कि राष्ट्रपति की सिफारिश पर ही अनुदान का पैसा आएगा, ये बात ध्यान रखनी है। ठीक, हम लोग वित्तीय शक्तियों को पढ़ चुके हैं, अब हम लोग आते हैं राष्ट्रपति की न्यायिक शक्तियों की बात करते हैं। न्यायिक शक्तियों में दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, वो ये कि आप जब भी सुप्रीम कोर्ट के जजेस की बात करेंगे या फिर सुप्रीम कोर्ट का चाहे वो चीफ जस्टिस हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट के अदर जस्टिस लोग हों, उन सबकी नियुक्ति करने का काम राष्ट्रपति का ही होगा। आप लोग अच्छे से जानते हैं, मैं पिछली स्लाइड में बता भी चुका हूँ नियुक्ति शब्द का मतलब क्या होता है। ठीक है, आप जो मेरी महाराजा वाली जो एक स्लाइड है जो राष्ट्रपति के ऊपर मैंने बनाई है, उसको आप फॉलो कर सकते हो, मैंने आई बटन में उसको लगा के रखा है। ठीक, दूसरी ज़रूरी बात, राष्ट्रपति जैसा कि मैंने कहा कि वो सुप्रीम कोर्ट के जज और जो अदर जजेस हैं, जो चीफ जस्टिस के अलावा अदर जजेस हैं, उनकी नियुक्ति करता है, साथ ही साथ वो उनसे सलाह भी ले सकता है, लेकिन वो उनकी सलाह मानने के लिए बाध्यकारी कभी नहीं होता है। वो उनसे सलाह ले सकता है, लेकिन उनकी सलाह को मानने के लिए वो बाध्यकारी नहीं होता है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। ठीक, अब तीसरी बात मैं करता हूं कि जो दोष सिद्ध व्यक्ति है, है ना, उसको अगर राष्ट्रपति चाहे तो पूर्णतः क्षमा भी कर सकता है। किसी व्यक्ति को मान लो दंड दे दिया गया है तो राष्ट्रपति अगर चाहे तो उस व्यक्ति को पूर्णतः क्षमा भी दे सकता है, और इसमें भी कोई आपको घबराने वाली बात नहीं है। ये जो रस्ट जो क्षमा वाली चीज़ें हैं ये पांच किस्म की हैं। ठीक, इसमें पांच में सबसे पहला होता है लघुकरण, दूसरा होता है परिहार, तीसरा कहलाता है विराम, चौथा कहलाता है प्रविलंबन और पांचवा क्षमा। जो लघुकरण है वो दरअसल सजा की प्रकृति को बदल देता है। जैसे किसी को कठोर कारावास हुआ है तो उसको साधारण कारावास में बदल दिया जाता है। कठोर में चकिया पिसाई जाएगी, साधारण में उसको कुछ भी नहीं, सिर्फ सजा काटो। तो पहले में प्रकृति चेंज हो जाती है, उसको हम लोग कहते हैं लघुकरण। दूसरा हिस्सा होता है परिहार का। परिहार में सजा की मात्रा को कम किया जाता है। जैसे मान लो किसी व्यक्ति को पाँच साल की सज़ा दी है तो घटा करके दो साल कर दी जाएगी, किसी को दो साल की सज़ा दी है तो घटा करके एक साल कर दी जाएगी। ये चीज़ जो है वो परिहार कहलाती है। तीसरी बात, तीसरी चीज़ होती है विराम लगा देना। विशेष परिस्थिति अगर है कि कोई विकलांग है या, या कोई गर्भवती महिला है, तो ऐसी स्थिति में उसकी सज़ा को वहाँ पर कम करके उसको रिलीफ कर दिया जाता है, उसको रिलीज़ कर दिया जाता है, यानी कि उसकी सज़ा पर वहीं पर विराम लगा दिया जाता है। जैसे मान लो किसी व्यक्ति को छः साल की सज़ा हुई है, तो अगर देखा गया पाँच साल के बाद कि नहीं इस व्यक्ति की तबीयत ठीक नहीं रहती है या ये अपंग है, है ना, तो इस परिस्थिति में क्या करता है, बाकी की सज़ा पर विराम सरकार चाहे तो लगा सकती है। एक मैं ज़रूरी बात यहाँ बता दूँ।
कोई भी सज़ा जो दी जाती है वो न्यायपालिका के द्वारा दी जाती है, लेकिन उस सज़ा का अनुपालन कराना ये राज्य सरकार की जिम्मेदारी होती है और राज्य सरकार किसी भी व्यक्ति को उसकी सज़ा से पहले भी कुछ परिस्थितियों के हिसाब से छोड़ सकती है, है ना। ये ज़रूरी नहीं है कि राष्ट्रपति ने जितनी सज़ा बताई है पूरी की पूरी ही काटनी पड़े, और राज्य सरकार के ऑर्डर्स के हिसाब से उसको पहले भी छोड़ा जा सकता है। ये बात बहुत काम की है आपके, ठीक। प्रविलंबन क्या है मैं आपको बताता हूँ। प्रविलंबन का मतलब होता है कि किसी दंड को कुछ समय के लिए टाल दो। जैसे किसी व्यक्ति को फांसी हो, खास करके ये फांसी में ही प्रविलंबन इस्तेमाल होता है। मान लो किसी व्यक्ति को फांसी हुई है, अब फांसी के बाद वो चाहता है कि नहीं हमको एक महीना रुक जाने दो, है ना, हम एक महीना थोड़ा सा जीना चाहते हैं, सिर्फ एक महीना मांग रहे हैं, कोई भी कारण बता सकता है, ठीक। तो क्या किया जाएगा, उसको एक महीने का विलंब करके उसको फांसी की सज़ा पे चढ़ाया जाएगा। तो उसको जो फांसी दी गई उसमें जो एक महीने का विलंब हुआ, ये जो एक अधिकार राइट दिया गया राष्ट्रपति को, इसी को हम लोग कहते हैं प्रविलंबन, ठीक। पांचवा जो हिस्सा है वो है क्षमा। क्षमा का मतलब होता है माफ़ कर देना। क्षमा का मतलब क्या होता है? माफ़ कर देना। और इसमें पूर्णतः क्षमा दे दी जाती है। राष्ट्रपति कह देता है कि जाओ मैंने तुम्हें माफ़ किया। अब ये जो माफ़ी है ना, ये इतनी बड़ी माफ़ी होती है कि ऐसा मान लिया जाता है कि जो जो घटना उस व्यक्ति द्वारा घटित की गई थी वो घटना कभी हुई ही नहीं। एक एक पन्ने को एक एक जगह से हटा दिया जाता है, उसको बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाता है, जला दिया जाता है, ताकि भविष्य में भी कभी भी ऐसी घटना का जिक्र कहीं पर भी ना हो सके, ठीक है ना। तो राष्ट्रपति ने हालांकि कभी क्षमा दी नहीं है, लेकिन ये क्षमा का प्रावधान जो है वो किया गया है, ठीक। तो ये एक क्षमादान की शक्ति अनुच्छेद बहत्तर में दी गई है, इसकी मैंने चर्चा करी। अब बात करते हैं कूटनीतिक शक्तियों की। कूटनीतिक शक्तियों का मतलब होता है कि किसी विदेशी या किसी अन्य कंट्री के साथ हमारे संबंध जो हैं वो किस तरीके से डील होंगे। तो क्या होता है, जब भी कोई अंतर्राष्ट्रीय संधि या समझौता होता है तो राष्ट्रपति के नाम पर ही किया जाता है। कभी भी कोई भी अंतर्राष्ट्रीय संधि होगी या समझौता होगा वो भी राष्ट्रपति के नाम पर ही किया जाएगा, लेकिन इसको करने के लिए संसद की अनुमति अनिवार्य होती है, इस बात को ध्यान रखें। साथ ही साथ अगर कोई एम्बेसडर जो है वो हमारे देश में आता है या राष्ट्रपति किसी अंतर्राष्ट्रीय मंच पर कोई व्यक्ति आता है और वो हमारे देश में आ रहा है, तो राष्ट्रपति का ये कर्तव्य है कि वो उसका वेलकम करें, है ना। तो राष्ट्रपति क्या करते हैं, ऐसे में भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं और उनका स्वागत भी करते हैं, ठीक है। जब अंतर्राष्ट्रीय मसलों की बात आती है तब तो ये कूटनीतिक शक्तियां हैं हमारे राष्ट्रपति की। अब बात करते हैं हम लोग सैन्य शक्तियों की। सैन्य शक्तियों में आप सब जानते हैं कि हमारी सेना का जो सर्वोच्च सेनापति है वो राष्ट्रपति होता है, और चाहे जल सेना हो, थल सेना हो या वायु सेना हो, इनके जो लीडर्स हैं, जो सेनापति हैं, जो प्रमुख हैं, उनकी नियुक्ति भी कौन करता है? राष्ट्रपति ही करता है। ठीक, तो ये हमारे राष्ट्रपति की सैन्य शक्तियों का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। कई बार आपने सुना होगा कि देश जो है वो युद्ध छेड़ देते हैं, तो ऐसे में युद्ध की घोषणा करने का जो जो उत्तरदायित्व है या जो अधिकार है या जो शक्ति है वो भी राष्ट्रपति की है, और साथ ही साथ किसी भी युद्ध को रोकने की जो जो आदेश है वो भी राष्ट्रपति ही जारी करता है। तो ये हमारे राष्ट्रपति की जो है वो सैन्य शक्तियाँ हैं। आपातकालीन शक्तियाँ आप सब लोग जानते होंगे और आपातकाल एक पूरा का पूरा चैप्टर है। इस चैप्टर को हम लोग फ्यूचर में डिस्कस भी करेंगे, अभी बहुत थोड़ी सी मैं बता दूं। आपातकाल तीन तरीके का होता है और तीनों तरीके के आपातकाल में राष्ट्रपति ही ऑर्डर जारी करता है। पहला जो आपातकाल होता है वो राष्ट्रीय स्तर का होता है, उसको राष्ट्रीय आपातकाल कहते हैं अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत। दूसरा जो आपातकाल होता है वो राष्ट्रपति शासन के नाम से जाना जाता है और वो किसी राज्य विशेष में या एक से अधिक राज्यों में लागू होता है। ये अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत होता है। और जो तीसरा आपातकाल का हिस्सा है वो होता है 360 में, यानी कि वित्तीय आपातकाल, जो कि अभी तक कभी भी नहीं लगा। लेकिन ये तीनों ही आपातकाल जो हैं वो राष्ट्रपति के द्वारा जारी किए जाते हैं, यानी कि इन आपातकालों की जो घोषणा है वो हमारा राष्ट्रपति करेगा। ठीक है, जब हम लोग इतने सारे आपातकाल पढ़ चुके हैं तो अब आते हैं राष्ट्रपति की वीटो शक्ति यानी कि ब्रह्मास्त्र पर। साथियों, अब हम लोग बात करते हैं राष्ट्रपति की वीटो शक्तियों की। वीटो शब्द जो है ये एक लैटिन भाषा का शब्द है जिसका मतलब होता है रोकना, यानी कि राष्ट्रपति किसी भी विधेयक को अपनी ये ये जो ब्रह्मास्त्र जैसी शक्तियां हैं इनके ज़रिए रोक सकता है। ये किन परिस्थितियों में रोकेगा वो मैं आपको बता दूं। सबसे पहली परिस्थिति ये कि अगर विधायिका किसी कानून को बना रही है और वो कानून जो है वो संविधान की मूल भावना के खिलाफ है, तो ऐसे में राष्ट्रपति उस विधेयक को रोक सकता है। पहली और ज़रूरी बात। दूसरी बात, अगर राष्ट्रपति को ऐसा लगता है कि सरकार किसी कानून को बहुत ही जल्दबाजी में ला रही है, है ना, उस पर एक सही किस्म से विचार विमर्श नहीं किया गया है, ऐसी परिस्थिति में भी राष्ट्रपति क्या करेगा, वो अपनी वीटो शक्ति का इस्तेमाल यहाँ पर कर सकेगा। ये 111 में राष्ट्रपति को अधिकार दिए गए हैं कि वो किसी भी विधेयक पर तीन तरीके की सहमतियां दिखा सकता है कि अगर उसके पास विधेयक आया तो उसको सुरक्षित रख सकता है, दूसरी बात वह उसको सहमति दे सकता है, और तीसरी बात राष्ट्रपति चाहे तो उसको पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। असल में बयालीसवां जब संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ तो ये कह दिया गया कि राष्ट्रपति विधेयक पर अपनी अनुमति देने के लिए बाध्य है।
लेकिन बाद में जब चवालीसवां संशोधन हुआ, जब जनता पार्टी की सरकार आई 1978 में, इस बात में एक संशोधन कर दिया गया कि राष्ट्रपति को यह अधिकार होगा कि वो एक बार पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है, लेकिन अगर दूसरी बार संसद ने भेजा तो बाध्यकारी हो जाएगा, तब राष्ट्रपति को उस विधेयक को अनुमति देनी ही पड़ेगी। ठीक, ये एक ज़रूरी बात है यहाँ पर, ज़रूरी पहलू है यहाँ पर। हम आपको बता दें कि जो वीटो शक्तियाँ हैं राष्ट्रपति के पास वो तीन किस्म की हैं हमारे राष्ट्रपति के पास। एक अत्यंतिक वीटो होती है, एक निलंबनकारी वीटो होती है और एक जेबी पॉकेट वीटो होती है। तीन किस्म की जो है वो वीटो शक्तियाँ हमारे राष्ट्रपति के पास उपलब्ध है। अत्यंतिक वीटो जो होती है वो राष्ट्रपति संसद से पारित किसी भी विधेयक को इसके ज़रिए सुरक्षित कर लेता है, और सुरक्षित करने का मतलब ये हो गया कि अब वो विधेयक समाप्त हो गया और वो विधेयक अब अधिनियम नहीं बन सकता है। अगर राष्ट्रपति को लगता है कि इस विधेयक को मुझे पारित नहीं होने देगा तो उसको सुरक्षित कर लेगा, और इसका मतलब ये होगा कि उसने अत्यंतिक वीटो का इस्तेमाल किया है और उस विधेयक को पारित नहीं होने देना चाहता है। ठीक, तो इसमें दो मामले सामान्यतः होते हैं, दो वजह से ऐसा या दो केसेस में ऐसा किया जा सकता है कि यदि विधेयक जो है वो गैर सरकारी सदस्यों के द्वारा लाया गया हो या फिर जो सरकारी विधेयक है वो मंत्रिमंडल त्याग के बाद आया हो। मैं आपको ये दूसरा वाला ऐसा थोड़ा ज़्यादा ब्रीफ में समझाना चाहूँगा। होता क्या है कि जैसे मान लो अभी केंद्र सरकार में मोदी जी की सरकार है, ये कोई विधेयक राष्ट्रपति के पास अगर भेज दें और उसी समय राष्ट्रपति के पास एकदम से नहीं भेजेंगे, लोकसभा और राज्यसभा में पारित करके राष्ट्रपति के पास भेजेंगे। अब क्या हुआ कि राज्यसभा का तो कभी विघटन होता नहीं है, लोकसभा का विघटन हो जाता है। मान लो कि जब राज्यसभा से राष्ट्रपति के पास ये विधेयक आ रहा था उस समय लोकसभा का विघटन हो गया और तब तक कोई नई सरकार आकर के सत्ता में बैठ गई। अब क्या होगा, राष्ट्रपति के पास जो विधेयक आया है वो पुरानी वाली सरकार से आया था, ये तो नई सरकार बन गई। ऐसे में राष्ट्रपति अगर चाहे तो उस विधेयक को रोक सकता है। ये एक केस हुआ था पेप्सू अधिनियम के केस में। पंजाब को पहले पेप्सू राज्य कहा जाता था। उन्नीस सौ चौवन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने क्या किया था, यहाँ पर ऐसी इसी कंडीशन की वजह से अपना निर्णय रोक दिया था। साथ ही साथ उन्नीस सौ इक्यानवे में भी जो आर वेंकटरमन हमारे राष्ट्रपति महोदय हुआ करते थे, उन्होंने भी वेतन भत्ता और पेंशन का जो विधेयक था उसे अत्यंतिक वीटो के आधार पर रोक लिया था। ठीक, इसके बाद आते हैं निलंबनकारी वीटो। ये निलंबनकारी वीटो एक ऐसी शक्ति है जिसके जरिए राष्ट्रपति किसी भी विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। जो मैंने अभी कहा कि राष्ट्रपति क्या करेगा, पुनर्विचार के लिए लौटा देगा कि फिर से विचार करो। लेकिन अगर संसद ने पुनः इसको भेज दिया, आप संशोधन करके भी भेज सकती है, बिना संशोधन के भी भेज सकती है, बाध्यकारी नहीं है।
तो जब दूसरी बार आएगा राष्ट्रपति के पास, फिर राष्ट्रपति बाध्यकारी हो जाएगा इस बात को मानने के लिए, ठीक। और तीसरी जो चीज़ है वो होती है आपकी जेबी पॉकेट, यानी कि आपकी पॉकेट वीटो। पॉकेट वीटो क्या है मैं आपको बता दूं। पॉकेट वीटो में राष्ट्रपति किसी भी विधेयक को अपने पास रख लेता है, ना तो सहमति देता है और ना ही उसको वो है, ना तो वो उसको सहमति देगा और ना ही उसको रिजेक्ट करेगा, कोई काम नहीं करेगा, अपने पास पॉकेट में डाल लेगा, पड़ी हुई है। तो ऐसे में क्या होता है कि वो इस बात का वेट करता है कि सरकार जाए और दूसरी सरकार आए, उसके बाद ये अपने आप कोलैप्स हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। यानी कि जब राष्ट्रपति चाहता है कि कोई विधेयक पारित ना हो तो वो जेबी या पॉकेट वीटो का इस्तेमाल भी कर सकता है, ये भी उसके हाथ में है, ठीक। लेकिन वो कहीं ना कहीं पॉकेट वीटो के माध्यम से सरकार के साथ अपने रिश्ते ख़राब नहीं करना चाहता, ये एक अलग चीज़ है। इसीलिए वो कहता है कि नहीं पारित कर देंगे, वो लगातार टालता रहता है, ठीक है ना, कि नहीं हम कर देंगे, अभी रखा है, अभी टाइम नहीं है, कर देंगे कर देंगे, और वो लगातार अपना टाइम स्पेंड कर रहा होता है और उस विधेयक पर ध्यान नहीं दे रहा होता है, ठीक। तो इस तरीके से राष्ट्रपति की वीटो शक्तियाँ हैं। और अभी तक अगर कोई भी टॉपिक में आपको कोई डाउट हुआ तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं और लगातार जुड़े रहिएगा KPH ACADEMY के साथ। अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद कल का वीडियो देखेंगे। Thank you so much.